देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक सूट का डिज़ाइन बताऊंगी। बहुत ही सुंदर सूट है ये। दो मीटर हमारे पास कलीदार, इसमें हम अपना प्लाजो बनाएंगे और इसके अंदर एक हम कलीदार ही ड्रेस है, बहुत ही सुंदर ड्रेस है। और दो ही मीटर ये है, दो ही मीटर ये है, दो मीटर में बहुत सुंदर ड्रेस बनेगी। तो आप इसे देखें। देखिए थर्टी फाइव चेस्ट है, तीन इंच बढ़ाएंगे थर्टी एट हो जाएगा। आगे का हिस्सा उन्नीस लेंगे, कमर तीस है, तीस में दो बढ़ाएंगे बत्तीस, बत्तीस और आगे का हिस्सा हो जाएगा सोलह। तीरा हमारे पास चौदह है और चार तह में बनाएंगे तो सात लेंगे। और लंबाई फ्रेंड्स हमारे पास फोर्टी थ्री है और स्लीव्स हम नहीं बनाएंगे, स्लीवलेस बनेगा ये। और फ्रेंड्स देखिए अब हम इसके प्लाजो का नाप लेते हैं। छत्तीस हिप है, छत्तीस का आधा करेंगे अट्ठारह, अट्ठारह में हम चार बढ़ाएंगे तो हमारे पास बाईस हो जाएगा। कटिंग के समय इसमें हम थोड़ा सिलने के लिए डालेंगे तो इसको टोटल चौबीस कर लेंगे। और फ्रेंड्स लंबाई इसकी थर्टी फाइव है। तो फ्रेंड्स अब हम इस पर काटना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले अपने हम प्लाजो काटेंगे। तो इस कपड़े को हम खोलेंगे। हमारे पास इसकी लेंथ थर्टी फाइव तैयार है। तो फ्रेंड्स देखिए ऐसे करके हम थर्टी फाइव है तो ये देखिए थर्टी सिक्स ले लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल यहाँ से लिया है, बेल्ट एक्स्ट्रा डालेंगे और लेके इस कपड़े को इतना फोल्ड करेंगे और इसे अलग करेंगे। ये देखिए इतने कपड़े को हम यहाँ से अलग कर लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स ये हमने थर्टी सिक्स कपड़ा अलग कर लिया। अब हमारे पास देखिए नाप में हमारे पास जो हमने हिप की नाप ली थी हमारे पास चौबीस आया था। तो अब फ्रेंड्स देखेंगे, अब हमारे पास ये देखिए इंची टेप यहाँ तक ये देखिए चौबीस है। अब चौबीस के तीन भाग करेंगे तो हमारे पास आठ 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 हो जाएगा। तो आठ इंच ये जो हमारा खुला कपड़ा है देखिए ये खुला है और मेरी साइड को बंद है। तो ये देखिए यहाँ पे हम इस तरह करके आठ ले लेंगे, ये ले लिया। और यहाँ पर इसके जो बंद साइड पे आठ का आधा चार, ये देखिए ये लेके इसको हम इस प्रकार मिला देंगे। अब मिलाने के बाद अब हम इसे काट लेंगे। कटिंग हो गई है। अब हम क्या करेंगे, देखिए एक साइड इसकी तिरछी है, ये जो सीधी वाली साइड है इसको इसके साथ इस प्रकार रखेंगे। ये देखिए ये रख लिया हमने। अब हम इसमें अपने आसन का निशान लगाएंगे। तो फ्रेंड्स इस पे हम 12 इंच के आसन का निशान लगाएंगे। ये हमने लगा दिया और लगाने के बाद इस तरह कट डालेंगे एक, क्योंकि यहाँ पे ऊपर हमारा बेल्ट बनेगी अलग से। अब फ्रेंड्स देखेंगे हम 12 इंच का हम यहाँ भी निशान लगाते हैं और यहाँ भी निशान लगाते हैं। ये देखिए सब तरफ लगा लिया। लगाने के बाद यहाँ से देखें कितना है। ये देखिए हमारे पास चौबीस है, यहाँ पे भी पूरा चौबीस आ रहा है और यहाँ पे भी ये देखिए बिल्कुल बराबर आ रहा है। अब हमें इसकी गोलाई करने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल ठीक आएगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, ये कपड़ा हमारे पास बचा हुआ है तो इसमें से हम बेल्ट के लिए निकाल लेते हैं पहले, फिर उसके बाद इसकी म्यानी बनाएंगे और डिज़ाइनिंग में जब हम इसका शर्ट बनाएंगे तो उसमें हम बटन वगैरह इसी के ही डालेंगे। ये देखिए ऐसे करके ये हम बेल्ट निकालते हैं। और ये तो हमारी शायद कम पड़ेगी, इसको और थोड़ा सा जोड़ काट लेते हैं इसी का ही। ये देखिए ये यहाँ हो गया और ये देखिए ये एक साइड का तो इतना हो गया और एक साइड में कम पड़ेगा तो हम काट लेते हैं दूसरे साइड का भी। देखिए फ्रेंड्स, हमारी बेल्ट कट गई है। अब हम क्या करेंगे, इसकी म्यानी काटेंगे। तो म्यानी काटने के लिए देखिए जो बचा हुआ कपड़ा है इसमें इस तरह का एक कोन बनाएंगे और वापस फिर से एक कोन बनाएंगे और बना के इतने कपड़े को अलग कर लेंगे। और इस म्यानी को हम ये देखिए इससे एक इंच नीचे डालेंगे म्यानी। आप इसके ऊपर डालेंगे तो आपका आसन छोटा हो जाएगा, इससे एक इंच नीचे करेंगे ताकि इसकी गोलाई बिल्कुल ठीक रहे। ये इस जगह से लगेगी ये म्यानी। और फ्रेंड्स जब बनने के बाद बस इसको इस तरह करके गोल घुमा के सिलाई लगा देंगे और इनको आपस में ये देखिए ये तो हमारा बंद है, इसे खोल लेते हैं। ये बहुत आसान है, मैंने एक बार पहले भी इसकी वीडियो डाल रखी है। ये देखिए ऐसे पकड़ेंगे इसको, इसके साथ नीचे वाले के चार ये हैं और चार ही जगह ये हैं, बस इनको आपस में यहाँ सिल देंगे। इन म्यानी को ये देखिए चार पोर्शन है इसके भी, इन चारों को यहाँ सिल देंगे और सिलने के बाद इस तरह गोलाई में और जितना लंबाई से एक्स्ट्रा होगा उसे मोड़ देंगे और फिर लास्ट में इसकी बेल्ट लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, कलियां जुड़ चुकी हैं और ये देखिए नीचे का जो मोड़ भी मैंने देखिए बहुत चौड़ा नहीं मोड़ा है और इसको नीचे से मोड़ दिया मैंने। मोड़ने के बाद फ्रेंड्स ये दोनों पोर्शन बिल्कुल कलियां जुड़ के रेडी हो गए हैं। ये देखिए अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, अब इसकी हमें म्यानी जोड़नी है जिससे ये बीच में से उठे ना। अक्सर लोग जब पहनते हैं तो ये जगह जो ऐसे उठ जाती है बीच में से, तो उसमें हमें ये डालनी पड़ेगी म्यानी। ये देखिए एक म्यानी हम यहाँ जोड़ेंगे और उसके बाद इसका दूसरा पोर्शन इसके साथ जोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह ऐसे और ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह करके इधर एक म्यानी जोड़ेंगे और इसके दूसरी साइड दूसरी म्यानी जोड़ेंगे। तो म्यानी जोड़ने के लिए फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से ऐसे सिलेंगे, ऐसे सिलने के बाद ये इस तरह हो जाएगा। ये देखिए जब ये इस तरह होगा फिर दूसरा पोर्शन हम इसके इस साइड रखेंगे इस तरह। ये देखिए यहाँ और फिर यहाँ ऐसे जोड़ेंगे और फिर इसको जब सीधा करेंगे तो ये बिल्कुल ठीक निकल के आएगा।
देखिए फ्रेंड्स, प्लाजो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है, ये देखिए। और घेर देखें आप कितना अच्छा आया है, ये देखिए। और मैंने इसको, ये देखिए जो मैंने पट्टी काटी थी उसे पट्टी को मैंने अंदर से लगाया और बाहर को पलटा, और पलटने के बाद ये बीच में ग्रिप बन गई, उसके अंदर ये देखिए मैंने लास्टिक कमर के अकॉर्डिंग लास्टिक भी डाल दिया। तो फ्रेंड्स अब हम इसका कमीज़ बनाते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए अपना हम ये ड्रेस बनाएंगे, तो इसके लिए हम चोली का पहले, सबसे पहले चोली का कपड़ा उतार लेंगे। तो चोली की लंबाई हमारी तैयार पंद्रह है, तो सोलह लेके हम इतना कपड़ा अलग करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी चोली पे पहले ड्राफ्ट लगाएंगे। तो देखिए तीरा हमारे पास चौदह है, चौदह का आधा हमने ये सात ले लिया और साथ ही हम इधर ले लेंगे, ये देखिए ये लिया। और छाती की चौड़ाई हमारे पास उन्नीस आई है, तो ये हमने साढ़े नौ ले लिया। और लेने के बाद अभी ऐसे सीधा मिलाएंगे, अभी प्लेटें डालेंगे, उसके बाद कर्व डालेंगे, ये देखिए, और तिरछा शेप यहाँ पे देंगे। और ये इस कपड़े को मार्जिन में डाल देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारे पास आगे का कपड़ा बचा है, ये देखिए, ये जो हमारे पास आगे का कपड़ा बचा है, अब हम इस कपड़े को ऐसे करके इतने कपड़े को यहाँ से अलग करते हैं पहले। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने कपड़े को पहले इधर से काटा और फिर सीधे हिस्से को अंदर किया, उल्टे हिस्से को बाहर करके, ये देखिए बंद साइड मैंने अपनी तरफ को रखी है, ये दोनों बंद साइड मेरी तरफ को हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, कपड़ा हमने यहाँ से काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास हिप छत्तीस है, तो छत्तीस का आधा अट्ठारह लेके इतने कपड़े को हम यहाँ से अलग कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अपने हम कपड़े में से कलियाँ काटेंगे। तो कलियाँ काटने से पहले हमें थोड़ा सा इसका मेज़रमेंट लेना पड़ेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे पास, ये देखिए यहाँ साढ़े चार इंच ले रहे हैं हम, ये देखिए ये हमने साढ़े चार पे निशान लगाया और अब हम ये इस तरह एक कट डाल लेते हैं। ये देखिए अब हम इसे खोलेंगे और खोलने के बाद अब हम देखिए साइड का नापेंगे। तो साइड का तो ये हमारे पास सवा छः आ रहा है और बीच का हिस्सा आ रहा है फ्रेंड्स साढ़े आठ। और ये देखिए ये वाला हिस्सा सवा छः है, ये साढ़े आठ है और ये सवा छः है। फ्रेंड्स इसमें हम कलियां काटेंगे। तो कलियां काटने पे ये देखिए ये वाला हिस्सा हमने सवा छः लिया था, तो ये जो जहाँ पे ये हमारा खुला कपड़ा है तो यहाँ हम सवा छः लेंगे, तो साढ़े छः ले लेते हैं, थोड़ा सिलाई का भी हो जाएगा। और ये देखिए ये बीच का हिस्सा हमारे पास साढ़े आठ आया था, जब हम डबल करेंगे तो ये सवा चार हो जाएगा, तो यानी बंद साइड से हम सवा चार लेंगे, तो ये हम सवा चार की जगह साढ़े चार ले लेंगे, जिससे कि हमारे को कटिंग का भी साथ ही आता रहेगा इसके।
अब हम इसको यहाँ से यहाँ काटेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, कटिंग हमारी पूरी हो गई है। अब हम इसे सिलना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए इस तरह सिलेगा और अब हम इसे सिलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी कमीज़ सिलेंगे। तो ये देखिए हमारे पास ये तो बीच का हिस्सा है और ये हमारे पास इसकी ये दोनों साइडें हैं। ये देखिए ये तो हमारी साइडें हैं। तो पीछे के हिस्से में तो आपको ऐसे पकड़ के ऐसे सिलना है। और चोली का जो है ये देखिए, ये जो चोली है, चोली में आप पीछे की तरफ एक कट लगाना और आधा इधर और आधा इधर सिल देना। ये तो हो गया पीछे का हिस्सा। अब फ्रेंड्स इसका हम आगे का हिस्सा तैयार करेंगे। तो कलियां तो अभी छोड़ देते हैं, सबसे पहले चोली में करते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम चोली में अपना गला और इसका स्लिट काटेंगे। तो चोली को ये देखिए साढ़े चार इंच की तो हम ऐसे चौड़ाई ले लेते हैं और साढ़े तीन इंच की गहराई। ये तो हम पहले इसका गला काटेंगे। बोट शेप गला है, एकदम डीप बोट नहीं है, सिंपल बोट गला है। ये देखिए ये हमने काटा और काटने के बाद फ्रेंड्स इसको इस तरह पलटेंगे, जो खुला हिस्सा अपनी तरफ कर देंगे और गले वाला हिस्सा अपोजिट साइड पे कर देंगे। ये देखिए, और ये जो हमने नीचे काटते समय साढ़े चार का निशान लगाया था, इससे इसको इस प्रकार मिला देंगे। ये देखिए अब हम इसका स्लिट काटेंगे। देखिए ये बिल्कुल टच करते हुए काटेंगे। ये देखिए ये कट गया। और इस साइड पे हम ये देखिए यहाँ पे एक कट आपको यहाँ दिख रहा होगा, इस जगह पे हम अपनी जैसे हम ब्लाउज़ की प्लेट डालते हैं इस तरह एक प्लेट डालेंगे और इस साइड नहीं डालेंगे फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, अब देखिए फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, इसमें ब्लू कलर की पाइपिंग हम यहाँ डालेंगे और ये देखिए ये हम ये देखिए इस तरह रखेंगे, थोड़ा इधर बचा देंगे और ये देखिए कट यहाँ पर है, थोड़ा इधर, ये तो इधर जुड़ जाएगा। और एक कली जो है इसके देखिए कली के ये पोर्शन देखिए आप, एक साइड तिरछा है एक साइड सीधा है, तो सीधा हिस्सा इसके अंदर जुड़ेगा। ये देखिए ये जुड़ जाएगा इसके अंदर फ्रेंड्स। और जो ये एक कली हमारी बची हुई है, ये देखिए ये जो कली बची है इसको हम अपने इस पोर्शन में जोड़ेंगे जो हमने चोली में से काटा है। अब देखिए फ्रेंड्स पीछे का हिस्सा भी और आगे का हिस्सा भी दोनों बन चुके हैं। ये देखिए ये पीछे का हिस्सा हमारा तैयार हो गया है फ्रेंड्स। ये देखिए दोनों साइड हमारा थोड़ा-थोड़ा निकला है इसमें। और अब आगे का हिस्सा आप चेक करें, ये देखिए ये आगे का हिस्सा है फ्रेंड्स। जब हमने इसको अपनी प्लेट से प्लेट मिलाई तो ये देखिए हमारे पास लगभग इतना कपड़ा एक्स्ट्रा था, तो उसको हमने ऐसे करके अंदर को मोड़ दिया ताकि यहाँ पे हम ओपन स्लिट देंगे तो हमें पट्टी नहीं लगानी पड़ेगी, इसी में काम चल जाएगा। और फ्रेंड्स देखिए इस साइड भी हमने ऐसे ही करा, इधर से जोड़ा और इस साइड को जो कपड़ा बचा हमने इधर को बचा लिया। और ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसलिए रखा है, ये देखिए इधर भी रखा है ताकि अब जब हम इसे जोड़ेंगे आपस में तो ये देखिए इस तरह करके जोड़ेंगे।
ये देखिए हमारे पास इतना इतना कपड़ा है इसके अंदर, तो इस तरह करके जोड़ेंगे यहाँ से यहाँ तक। ये देखिए ये इस तरह जुड़ जाएगा फ्रेंड्स और ये स्लिट आ जाएगा। अब अगर ये तो कमर तक है, अगर आपको इसको थोड़ा बंद करना हो तो आप इसी के ऊपर टिका के ऐसे करके जितना आप अपने अकॉर्डिंग बंद करना चाहते हैं उसे बंद कर लें और बाकी सबको ओपन रख दें। और ये देखिए फ्रेंड्स गला बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। बोट शेप गला बनाया मैंने, पीछे भी और आगे भी। अभी फ्रेंड्स बटन बन जाएंगे तो मैं इसके यहाँ बटन लगाऊंगी। और ये स्लीवलेस है तो स्लीव्स में भी इसी प्रकार बारीक पाइपिंग लगा के, और जैसे हमारी चेस्ट की चौड़ाई 19 है, ऊपर 19 रखेंगे, कमर के पास 16 रखेंगे और रखने के बाद फ्रेंड्स ऐसे करके यूँ तिरछा देते हुए पूरा सिल देंगे। और फिर जो भी कुछ थोड़ा बहुत नीचे, ये देखिए थोड़ा बहुत ऊंचा नीचा आया है, इसे काट के और लंबाई के अकॉर्डिंग मोड़ देंगे। देखिए फ्रेंड्स ड्रेस बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। और फ्रेंड्स ये देखिए ये प्लाजो जो है फुल फ्लेयर है, बहुत ही अच्छे फ्लेयर इसमें आए हुए हैं। ये देखिए कितना बड़ा इसमें घेर आया है। और फ्रेंड्स देखिए ये वाला घेर भी बहुत बड़ा है, ये बहुत नीचा नहीं होगा फ्रेंड्स। ये देखिए एंकल लेंथ प्लाजो है, बस ये इतना ही इसमें गैप होना चाहिए। और आप गला देखें, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और स्लिट मैंने देखिए यहाँ से 4 इंच बंद कर दिया और बाकी सारा मैंने स्लिट खोल दिया। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स लिखना, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।